मंत्रिमंडल, केंद्रीय मंत्रिमंडल में एक मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं विदेश मंत्रालय के, अच्छे आदमी हैं, वो यहाँ के सांसद हैं, लोकसभा सांसद, वो मिले नहीं हैं प्रधानमंत्री से। कोई ऑल पार्टी मीटिंग नहीं बुलाई है प्रधानमंत्री ने। और आप सब जवाब, आप सब लोग जानते हैं, congress पार्टी ने अविश्वास प्रस्ताव लाया लोकसभा में अगस्त के महीने में। एकमात्र उद्देश्य था उस अविश्वास प्रस्ताव का, और वो एकमात्र उद्देश्य ये था कि प्रधानमंत्री अपनी चुप्पी तोड़े manipur पर। हम ये मानकर चल रहे थे कि अविश्वास प्रस्ताव के समय जब वो जवाब देंगे, हम जानते थे हम हारेंगे, हमारे पास बहुमत तो है नहीं, पर ये एकमात्र हमारे पास एक विचार था कि यही हमारे पास एक हथियार बाकी है, संवैधानिक हथियार बाकी है, लोकतांत्रिक हथियार बाकी है कि हम अविश्वास प्रस्ताव लाएंगे। प्रधानमंत्री ने 123 मिनट का भाषण दिया, उसमें साढ़े तीन मिनट उन्होंने manipur का जिक्र किया, और वो भी ऐसे कोई बड़ी बात नहीं कही। तो सभी लोगों ने, सभी संस्थाओं ने राहुल जी से यही मांग की कि ये शासन में संवेदनशीलता आनी चाहिए, प्रधानमंत्री को manipur आना चाहिए, और सभी ने मांग की कि बजट सत्र में congress पार्टी और राहुल जी ये मांग करें कि प्रधानमंत्री चुनाव के पहले manipur आए। आप लोग सब जानते हैं कि प्रधानमंत्री को मिजोरम में चुनाव प्रचार के लिए जाना था, प्रोग्राम बन चुका था तीन अक्टूबर को, मुझे अगर मेरी याददाश्त सही है तो तीन अक्टूबर को वो जाने वाले थे, और मैं भी उस दिन आइजॉल में था। हम तैयारी कर रहे थे प्रधानमंत्री के चुनावी प्रचारी भाषण के, के लिए, पर प्रधानमंत्री नहीं आए। तो मैंने पूछा किसी से, कोई bjp के कार्यकर्ता से मैंने पूछा क्यों नहीं आए आपके प्रधानमंत्री? उन्होंने मुझे कहा क्योंकि अगर वो मिजोरम आते तो सवाल उठता वो manipur क्यों नहीं गए। तो आखिरी वक्त में उनका चुनावी प्रचार मिजोरम में कैंसिल किया गया। तो यही सब मुद्दे उठाए गए। कुछ आज छात्र भी मिले राहुल जी से, जिनका स्कूल और कॉलेज एजुकेशन में रुकावट आ गई है।
जैसा कि कन्हैया कुमार जी ने कहा, एक ट्रक ड्राइवर मथुरा का भी मिला राहुल जी से, ऐसे ही मुलाकात हुई। एक और व्यक्ति बिहार में एक दुकानदार है, वो भी आए बस के अंदर, फोटो खींचा उन्होंने राहुल जी के साथ। पर जो नागरिक संस्थाएं मिली हैं आज मणिपुर में, कल शाम को और आज दो सुबह और अभी भी मिलने वाले हैं दोपहर को, सभी की मांग एक ही है, संवेदनशीलता होनी चाहिए, सशक्त मजबूत सरकार होनी चाहिए। जो रिलीफ कैंप के लोग भी आकर मिले थे राहुल जी से, उन्होंने भी कहा कि जो राहत हमें मिलना चाहिए वो अभी तक हमें उपलब्ध नहीं हो पाया है। वादे बहुत किए गए हैं पर वो पूरा नहीं हो पाया है। और सभी ने कहा राहुल जी को कि आप एक बार पहले भी आ चुके हैं, अभी भी आए हैं, आपका स्वागत है। हम पहचानते हैं कि आप हमारी दर्द और पीड़ा को महसूस करते हैं, क्योंकि बार-बार राहुल जी ने जो कहा है और मैंने भी दोहराया है और कन्हैया जी ने भी कहा है, मणिपुर की पीड़ा, मणिपुर की संकट देश की पीड़ा और देश के संकट है। ये सिर्फ मणिपुर तक सीमित मसला नहीं है। ये बंटवारे की राजनीति जो की गई है, ध्रुवीकरण की राजनीति जो की गई है, समाज को बांटने की राजनीति जो विश्वास रखती है आरएसएस और bjp, उसी का नतीजा हम देख रहे हैं। फरवरी 2022 में मैं इम्फाल में एक महीने तक रुका था जब चुनाव चल रहा था। भारतीय जनता पार्टी को दो तिहाई बहुमत मिली, दो तिहाई, अभूतपूर्व जनादेश मिला उनको। और देखिए एक साल के अंदर वो जनादेश क्या हुआ। 3 मई से आप देख रहे हैं मणिपुर में जो सामाजिक सद्भावना दिखाई दे रहा था वो बिगड़ गई है। लाखों लोग परिवार विस्थापित हो चुके हैं, 300 से भी ऊपर लोग मार गए, मारे गए हैं। तो इस वातावरण में Bharat Jodo Nyay Yatra का आना, सभी समुदाय के लोगों ने इसका स्वागत किया है कल और आज सुबह। और राहुल जी ने एक ही बात कही, राहुल जी यात्रा के समय बोलते कम और सुनते ज्यादा।
नमस्कार, मैं हूँ मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.